प्रिय मित्रों, आपका अपने चैनल G.S. Yukti पर हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों का अध्ययन करेंगे। मित्रों, ये हैं आज़ादी से पहले जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, सर नवाब मोहम्मद अहमद सईद खान। मित्रों, आज़ादी से पहले जो मुख्यमंत्री थे उनका नाम था मोहम्मद अहमद सैयद खान। उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ पचास तक ये रहे। इनका कार्यकाल तीन अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस से सोलह जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस तक रहा। कार्यावधि एक सौ चार दिन की रही। जन्म बारह दिसंबर अठारह सौ अट्ठासी और मृत्यु उन्नीस सौ बयासी को हुआ। राजनीतिक दल स्वतंत्र, यानी ये किसी पार्टी से नहीं थे, स्वतंत्र थे। नवाब छतरी ने बारह नवंबर उन्नीस सौ तीस को लंदन के सेंट जेम्स पैलेस में आयोजित पहले गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। मित्रों, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि पहला गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस को हुआ था, इसमें गांधी जी ने भाग नहीं लिया था, दूसरे में भाग भी लिया था। आज़ादी के बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पंडित गोलब पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी हुए, जो कि उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कहलाते हैं आज़ादी के बाद के। तो मित्रों, आज़ाद भारत के उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी थे। इसके बाद मित्रों संपूर्णानंद जी आते हैं, फिर चंद्रभानु गुप्त जी आते हैं, सुचेता कृपलानी जी आती हैं। सुचेता कृपलानी ये उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। इसके बाद मित्रों चंद्रभानु गुप्त जी आते हैं पाँचवें नंबर पर। उसके बाद चौधरी चरण सिंह, चंद्रभानु गुप्त, चौधरी चरण सिंह। इसके बाद मित्रों त्रिभुवन नारायण सिंह, कमलापति त्रिपाठी, हेमवती नंदन बहुगुणा, नारायण दत्त तिवारी या एन डी तिवारी, राम नरेश यादव, बनारसी दास, विश्वनाथ प्रताप सिंह, श्रीपति मिश्र। नारायण दत्त तिवारी फिर से एक बार मुख्यमंत्री बनते हैं। वीर बहादुर सिंह, नारायण दत्त तिवारी, तो तीसरी बार नारायण दत्त तिवारी बनते हैं। उसके बाद मुलायम सिंह यादव जी, कल्याण सिंह, मुलायम सिंह यादव, सुश्री मायावती और फिर से सुश्री मायावती जी मुख्यमंत्री के पद को हथिया लेती हैं।
कल्याण सिंह, राम प्रकाश गुप्त, राजनाथ सिंह और सुश्री मायावती। इस तरह से तीन बार सुश्री मायावती जी उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनती हैं। फिर मुलायम सिंह यादव जी, सुश्री मायावती चौथी बार, श्री अखिलेश यादव जी और अंत में श्री योगी आदित्यनाथ जी, जो कि 19 मार्च 2017 से 25 मार्च 2022 तक ये मुख्यमंत्री रहते हैं। और ये तैंतीसवें नंबर पर फिर से श्री योगी आदित्यनाथ जी आते हैं, जो 25 मार्च 2022 से वर्तमान तक मुख्यमंत्री बने रहते हैं। तो मित्रों, अगर व्यक्ति के अनुसार देखें तो आदित्यनाथ योगी राज्य के 21वें मुख्यमंत्री हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान रखने योग्य है कि 21 फरवरी से 23 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे के दौरान राज्यपाल द्वारा जगदम्बिका पाल को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई गई थी, लेकिन बाद में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इसकी नियुक्ति को अवैध घोषित कर दिया गया था। तो मित्रों, अब हम लोग अपनी उस ट्रिक को देख लेते हैं जिसके माध्यम से याद रख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से मुख्यमंत्री हुए हैं। तो मित्रों, इसके लिए हमारी ट्रिक है गोविंद का बल संपूर्ण आनंद चंद चंद, कृपा चंद से चरण चंद के चरणों में त्रिभुवन, कमाल की हेमा ने गुण नारायण के गाए। मित्रों, यहाँ पर है गाए, नारायण के गुण गाए, राम गए बनारस वीआईपी पति लाए, नर को नारायण ने बहादुर नर से मिलाया, कल्याण करो मुलायम का अपनी माया से माया, कल्याण करे राम राज करे माया, मुलायम की माया को अखिल याद आया। इस तरह से मित्रों आप संपूर्ण उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों को याद रख सकते हैं। यहाँ पर व्याख्या है। तो मित्रों, यहीं पर हमारा वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद है कि आपको यह पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।